नमास्कार मैं पुश्पा बोसले मेरे चानल पर आपका स्वागत करती हूँ आज हम देखेंगे मकर संक्रंती स्पेशिल रेशिपी तील और गूड की चिकी तो देखते हैं तील गूड चिकी के लिए किंचीजों की जरुरत होगी ये तील है सपेट तील और ये गूड है ये है एक कटोरी सपेक्तिव 1000 ग्राम है और ये गूर aos होड़ा करांनाया चीनी धोड़ी-छी-चीनी डालना है उसमें चीनी और हुड मिला के एक कटोर करनाया है और ये थोड़ा सा घी और ये इलाईची और जाखळ का बात है तील बहून लेते हैं गटूण गया है कि दिल उटने लगाए थावा जा रहा है यह प्लेड में निकाल लेते हैं मैं दो जगात कर रही हो अभिस चीन भी ठोड़ा इसमें दो बार में दो बर मेल करेंगे गुर को अलग अलग थोड़ा थोड़ा बनाएंगे एक काटूरी का एक साथ नहीं बनाएंगे यह देख पहले मैं आदर डाल रही हूं कि अ कि शिर्फ गुड़ का भी आप ठीकी बना सकते है गुड़की भी लेकिन चीनी डालने से चीकी ज्यादा क्रिस्पी बन जाती है थोड़ा सा घी दूर को अच्छा मिल्क कर लेते हैं करें गरम है थोड़े टाइम में वह हो जाएगा तब बंद करके रखते हैं नहीं तो वह जल जाएगा बंद कर दिया है यास मेंने एक काटोरी में पाड़ी लेके उसमें थोड़ा सा घी बूटागी देखें हो गया है कि इसका आवाज आया थोड़े सी लाइचे बाउडर और यह तीशा ग्यास अगर आप चालवी रखेंगे तो वह गूंजो है वह जर जाएगा फिर वह चीकी कड़ भी लगेगी अच्छी नहीं लगेगी अच्छी टेस नहीं आएगी ठीकी के इसके लिए ग्यास बंद कर देंगे तो भी चलेगा यह कड़ाई गरम रहती है तो वह जाता अब ग्यास जेखिए जोला जैता बस्तेक है और ताटको भी तो भी तो हुआ अ कि मेशेर जो है अटिक श्यादी को कर दो दो आएगी परेखिए रोब्त है यह तो पिल दो दोल आए मस्क्ता आइग ज़ेखिए शिए भी पूटेशा यह में खूशांत बाड़ मीश्ट ब इसको यह बिल्कुल आपके हाथ को टुच नहीं करना चीए नहीं तो यह आपके उंगली में अगर लग गया हाथ में लग तो बहुत देज चलता है कि इसको थोड़ा सथ ठंडा होने देते हैं जमने जते थोड़ा एक मिनिट तक ऐसे रहने देंगे चापुपो भी घी लगाये ते बेलंको भी घी लगा रही हो में यह देखिए थोड़ा सा अठन लाउनी देते हैं तब तक ग्यास रालू करते यह आधा जो गूर था गूर और चीनी डागियों में थोड़ा सा घी देखते हैं यह मुआ है क्या पेल सकते हैं एकदम इसको तुरंती नहीं बेलना है नहीं तो कड़ाई से नीचे ले लिया आपने इसके चकले पर बेलने लगेंगे तो नहीं होगा उसको एक मिनिट तक खंडावने तो बाद में पेलो तो यह आच्छे से आप बना पाहेंग यह देखें आच्छे से भी बेल रहा है आपके हाद में गी ज्यादा लगा लो यह चिपके ना नहीं तो चिपकेगा तो बहुत देज जलेगा हाद यह द्यान में रखना है आपको तो पिल्खुल पदला बेलेंगे एड़डम थीन बेलेंगे तो वह चिपकी जितने पदली थीन रहती है उतनी पेस्टी रखती है तो थोड़ा ठंडा हो जाता है तो ये बाद में इसको बाब को जदी जदी बेलना है ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो ये बेला नहीं जाएगा यह थोड़ा गरम है तब तक की इसको इसे काट के रखते हैं ठंडा होने के बाद इसके फिर वड़ी निकालेंगे यह तो एक बार यह पूरा ठंडा हो गया तो इसको आप काट नहीं सकते हैं कटेगा नहीं है यह दिखे निकल रहा है जो आदा बचा गूड था ओ डाल दिया ओ भी यह भी मेल्क हो गया है चिकी बनाते समय आप ग्यास को ज्यादा नहीं रखिये अगर गम रख की बनाएगा ताइम लगेगा थोड़ा लेकिन चिकी टेस्टी बनेगी गूड और चिली मेल गया है बन गया है बन गया है इसमें डालते ही है जाइंट फोलाव री नाइस्टी का पाउडर और यह तीन यह देखिए यह वड़ी काई है बिल्कुल पतला सा ली वड़ी बेली है मैंने बहुत अच्छा लेत्ती लगेगी यह वड़ी ग्शाइब जाइब है कि अच्छा को से आप एसा इसको थोड़ा सब्रेस दरिये हाथ को गी लगा के अब थोड़ा सब्रेस करते हैं अभी थोड़ा सब्रेस थंडा हो गया है यह लब हाथ लगा सकती है कि अब पोरे चकले पे वह बेलन जो है वह गुमाना है तो यह जैसे वड़ी बनेगे नहीं तो आप यह की जगह बेलते रहेंगे इधर छोटा और इधर बड़ा बन जाएगा हूं अब यह नहीं बेला जा रहा है अजले नहीं गर रहेगी जात सब्सक्राँ कि अरी छाऊदां जार बेल वगरा रहेगा दास को एफ डंड आप का यह दोर्प discussed यह दिखिया निकल लिया भी यह दिखिया रिस्पी तील और पूण की ओड़ी तयार है मेरा वीडियो देखे आप भी ऐसी चिक्की बनाईएगा आप अगर अच्छी चिक्की बना पाए तो मेरे को फिद्बैक देना और मेरे चैनल को सब्सक्राब करना ना भूले थैंक यू